आरजेडी कार्यालय में 7 अगस्त को होने वाले महागठबंधन के प्रतिरोध मार्च को लेकर तेजस्वी यादव ने नेताओं के साथ बैठक की। बैठक के बाद मीडिया से बातचीत करते हुए उन्होंने बताया कि 7 अगस्त को महागठबंधन का महंगाई, बेरोजगारी सहित कई मुद्दों को लेकर एक बड़ा कार्यक्रम होगा, जिसमें सभी नेता शामिल होंगे। इस दौरान वे बीजेपी पर जमकर बरसे।
चाहिए कि जो लोग कहते थे कि नोटबंदी के बाद भ्रष्टाचार मिटेगा, आतंकवादी घटनाएं घटेंगी, आज उनके शासन में भ्रष्टाचार बढ़ा है, देश के संपत्तियों को बेचा जा रहा है। आप लोग जो मिडिल क्लास फैमिली है या लोअर मिडिल क्लास फैमिली है, उसकी स्थिति ये हालत है महंगाई में, तो जो जमीनी स्तर पे जो गरीब गुरबा है, आप कल्पना कीजिए कि उसकी क्या स्थिति होगी, उसका घर कैसे चलता होगा। कोई घर में बीमार पड़ जाए तो इलाज नहीं। तो इसलिए सात तारीख को हम लोगों का पूर्व में ही निर्धारित कार्यक्रम रहा है महागठबंधन का। बेरोजगारी, महंगाई, सुखाड़, बाढ़, भ्रष्टाचार, इन सभी जो रियल मुद्दे हैं, असल मुद्दे हैं, इसको लेकर के हम लोग मजबूती के साथ जो जन सरोकार के जो मुद्दे हैं, इसको लेकर के हम लोग उठाएंगे।
का प्रतिरोध मार्च है, इसको लेकर तैयारी शुरू हो गई है। आरजेडी और कांग्रेस ने केंद्र और राज्य सरकार को घेरने का पूरा प्लान बनाया है। आरजेडी नेता श्याम रजक ने कहा कि बढ़ती महंगाई, किसान, सुखाड़ और gst के मुद्दे पर महागठबंधन के नेता विरोध दर्ज करेंगे। पटना के जेपी गोलंबर से पटना डीएम कार्यालय तक प्रतिरोध मार्च होगा। तो वहीं कांग्रेस विधायक प्रतिभा कुमारी ने कहा कि मोदी सरकार के राज्य में महंगाई, बेरोजगारी बढ़ गई है, इसलिए 7 अगस्त को भारत छोड़ो आंदोलन के दिन ही महागठबंधन का आक्रोश मार्च है। तो वहीं दूसरी तरफ बीजेपी और जेडीयू ने हमला बोला है। बीजेपी प्रवक्ता संजय टाइगर ने नसीहत देते हुए कहा है कि विरोध दलों को सार्थक और जनता के मुद्दे पर ध्यान देने की जरूरत है, जबकि जेडीयू ने तेजस्वी यादव पर जमकर हमला बोला है।
महंगाई की जो चरम सीमा है, अब तो खाने के सामग्रियों पर भी gst लग गया है। तो अलग है कि NDA के लोगों को महंगाई नहीं दिखाई दे रहा है, दिखाई देगा भी नहीं क्योंकि उनके पास बहुत तरह के सिस्टम है, उनको महंगाई कहाँ दिखेगा। लेकिन इस राज्य की और देश की जनता महंगाई में त्राहिमाम है, परेशान है, बेरोजगारी का सही बाढ़ है, भ्रष्टाचार की चरम सीमा होते जा रही है। इन सवालों को लेकर के दस सूत्री मांग को लेकर महागठबंधन यानी कि राष्ट्रीय जनता दल, कांग्रेस, सीपीआई, सीपीएम, माले के साथ संयुक्त महागठबंधन का प्रदर्शन उस दिन सभी जिले मुख्यालय पर किया जाएगा।
दिन क्रांति की शुरुआत भी हुई थी, देश अंग्रेजों भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत बापू ने की थी और हम सब मिल करके जितने भी विपक्षी राजद और कांग्रेस के लोग जन सरोकार के मुद्दे को लेकर के सरकार को घेरेंगे। निश्चित रूप से जनता का समर्थन हमें प्राप्त है और जनता व्याकुल है इन लोगों के इस महंगाई और बेरोजगारी की वजह से। जनता इतनी त्रस्त है कि जनता विकल्प खोज रही है।
लेकिन मौजूदा जो विपक्ष है नकारात्मक राजनीति कर रहा है, इसीलिए राज्य की जनता का उन पर से भरोसा उठ गया है। हाल में पांच राज्यों में चुनाव हुआ, जिन मुद्दों को लेकर ये लोग जोर जोर से बोल रहे हैं, सारे मुद्दों को चुनाव में उछाला गया था। परिणाम क्या आया? चार राज्यों में भारतीय जनता पार्टी की पुनः सरकार बनी। तो जनता का भरोसा है और विश्वास है केंद्र की सरकार पर, राज्य की सरकार।
का अंदरूनी मामला है। अब भाई उस पार्टी का तो स्वाभाविक चरित्र रहा है कि भाई पीढ़ी दर पीढ़ी ताजपोशी होते रहेगी। तो वंशवादी राजनीति जो लोकतंत्र के लिए खतरा और इसके साथ ही साथ वोट के अधिकार को धन से खतरा, ये दो बड़े खतरे हैं। अब ये हर एक दल का अंदरूनी मामला है, कौन अपना संगठन चुनाव कैसे करता है।